हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका। मेरा नाम है प्रवीण चक्रवर्ती और आज हम लोग डिस्कस करने वाले एक बहुत ही शानदार टॉपिक जिसका नाम है centre of mass of a hollow cone. ठीक है, ये टॉपिक आप बहुत बार पढ़ चुके हैं, बहुत बार आपके कोर्स में अप्लाई होता है, लेकिन आज हम इसको यहाँ पर देखेंगे कि किस तरीके से centre of mass of a hollow cone कितना हाइट पे होता है। ठीक है, तो सेंटर ऑफ मास का टॉपिक बेहद आपको क्लियर पहले से होना चाहिए। अगर आप नए हैं और आके बोलिएगा कि मुझे समझ में आ रहा है तो दैट्स नॉट ट्रू. ओके, चलिए तो देखिए किस तरीके से निकाला जाता है सेंटर ऑफ मास। देखिए सबसे पहले हमने ले लिया है एक hollow cone, ठीक है, hollow cone ले लिया है। इसकी बेस रेडियस है आर और इसकी कंप्लीट हाइट हमने ली है एच, और इसकी जो सेमी वर्टिकल एंगल है, वर्टिकल एंगल ये पूरा होगा, सेमी वर्टिकल एंगल को हमने थीटा ले लिया है और यहाँ हमने नाम दिया ए बी और इसे सी नाम दिया, ठीक है। अच्छा, ए बी सी इसे नाम दिया हुआ है तो इसे हम ए बी डैश और सी डैश नाम दे देते हैं। और ऊपर में हमने एक छोटा सा रिंग कट किया, ठीक है, छोटा सा रिंग कट किया है जिसकी जो ध्यान से देखिए, जिसका थिकनेस जो है हमने ले लिया है टी एक्स, ठीक है, और इसकी जो रेडियस है वो है आर, और टॉप से इसकी जो डिस्टेंस है वो हमने ले लिया है एक्स, टॉप से बी पॉइंट इसकी सेंटर की जो डिस्टेंस हमने ले लिया है वाई, ठीक है, इतना कंसिडर कर रहे हैं, क्लियर है। हमें निकालना है सेंटर ऑफ मास। क्या निकालना है हमें? सेंटर ऑफ मास। तो इसके लिए क्या करेंगे, ध्यान से समझना है कि हम फोकस रखेंगे किस ट्रायंगल पे, ट्रायंगल ए बी और सी डैश पे, ए बी डैश और सी डैश पे। वहां से अगर हम लोग, मैं बात करता हूँ साइन थीटा निकालने की बात करता हूँ, ठीक है, तो साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज। तो साइन थीटा अगर हम निकालने की बात करते हैं तो इसके लिए परपेंडिकुलर होगा आर बाय हाइपोटेन्यूज हो जाएगा एक्स। तो दैट मीन्स यहाँ से आपका जो आर आ जाएगा वो हो जाएगा आर बराबर एक्स साइन थीटा। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है कि जो रेडियस है, ये रिंग है, जो आर्बिट्री हमने रिंग कंसिडर किया है, उसकी जो रेडियस हो जाएगी वो हो जाएगी एक्स साइन थीटा। क्लियर है। दूसरा जो टर्म है जो हमें काम का रखना है वो है कॉस थीटा, ठीक है। कॉस थीटा होता है बेस बाय हाइपोटेन्यूज, ठीक है। कॉस थीटा के लिए हमें क्या चाहिए, बेस, बेस हो जाएगा ये वाई और बाय हाइपोटेन्यूज हो जाएगा एक्स, ठीक है। तो y बराबर हो जाएगा x into cos theta. Clear है यहाँ तक। कोई भी अगर डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। चलिए ठीक है, देखिए यही चीज़ मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि ए डैश बी डैश में लिया साइन थीटा, यहाँ से देखिए आर बराबर एक्स साइन थीटा, वाई बराबर क्या है एक्स कॉस थीटा, ठीक है। अब जो आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको पता है कि जो हॉलो सिलेंडर की जो कर्व सरफेस एरिया होती है वो होती है पाई आर एल। तो जो एरिया अगर ए है पाई आर और अब एक कोन को ध्यान से देखते हैं, अगर आप कोन में ध्यान से देखते हैं, ये अगर हाइट एच है, ये अगर आर है, तो जो स्लैंट हाइट है वो हो जाएगा पाइथागोरस के यूज करने से root over R square plus H square, जो कि हमने यहाँ लिख दिया है, ठीक है। यानी एल को भी आर और हाइट के टर्म में लिख दिया, क्लियर है। अब जो ध्यान देने वाली बात है यहाँ देखिए कि अगर एरिया ए है तो मास एम है, एरिया अगर वन है तो मास बाई ए हो जाएगा, तो डी ए एरिया पे कितना हो जाएगा, M by A into D A हो जाएगा। तो ये छोटा सा मास हो जाएगा जिसको हम लोग कहेंगे डी एम, छोटा सा मास क्या होगा, डी एम, क्लियर है। अब जो बता रहा हूँ ध्यान से समझिए, जो सबसे की पॉइंट, आप जब एक आर्बिट्री रिंग कंसिडर कर रहे हैं, मैं इसका कलर थोड़ा चेंज कर लेता हूँ, देखिए यहाँ से आप जो यहाँ से आर्बिट्री रिंग कंसिडर करें, इस रिंग को क्या कीजिए, ये जो रिंग हमने कंसिडर किया है इस रिंग को यहाँ से कट कीजिए। तो ये रिंग को जब कट करेंगे तो ये रिंग कुछ इस तरीके से दिखेगा, यानी रेक्टेंगल दिखेगा। इस रेक्टेंगल का अगर हमें एरिया निकालना है तो होता है रेक्टेंगल का लेंथ इंटू ब्रेथ, तो इसके लिए हमें लेंथ चाहिए। अब लेंथ कितनी होगी ध्यान से समझिएगा, लेंथ क्या होने वाला है। देखिए अगर ये रेडियस हो जाता है, ठीक है, सॉरी ये कलर काफ़ी मर्ज कर जा रहा है, एक काम करते हैं इसको लेते हैं, ठीक है। देखिए ये अगर रेडियस हो जाता तो रेडियस के बराबर इसका हम लोग जो सरकमफेरेंस है, अगर सरकमफेरेंस के बराबर अगर हम लोग सी, सी जो है वो टू पाई आर है, तो इसको अगर ओपन करते तो ये सरकमफेरेंस ही तो इसकी लेंथ होगी, यानी जो लेंथ है वही तो टू पाई आर है, और जो ब्रेथ है इसकी वही उसकी थिकनेस हमने जो ली हुई थी स्टार्टिंग में डी एक्स, ठीक है। तो यहाँ जो मैंने यहाँ दिखाया, देखिए ध्यान से, यानी टू पाई आर इसकी लेंथ हो गई है और डी एक्स इसकी थिकनेस हो गई है, ठीक है। इसको कलर फिर से रेडी कर लेते हैं। तो देखिए ध्यान से, ये डी ए बराबर क्या हो गया, जो एलिमेंट्री एरिया की जो एलिमेंट्री एरिया जो हो जाएगा वो क्या होगा, two pi R into D X, और आर की वैल्यू जो थी वो एक्स साइन थीटा, यानी डी ए बराबर हो गया two pi x sine theta D X, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, जो हमने स्टार्टिंग में डी एम लिया था, डी एम बराबर क्या लिखा था, M by A into D A, तो एम बाई ए, ए का मतलब pi R root over R square plus H square, और यहाँ से हमने डी ए का value two pi x D x, ठीक है। तो यहाँ से आप आराम से देख सकते हैं कि एक पाई और पाई कैंसिल हो जाएगा, तो two M R root over R square plus x square into x sine theta D x हो जाएगा, ठीक है। अब जो आपको ध्यान देने वाली बात है कि जो सारा मास है वो केवल और केवल इस लाइन पे लाई कर, center of mass इसी लाइन पे लाई करेगा, तो हम लोग केवल वाई कोऑर्डिनेट पे फोकस करेंगे, एक्स कोऑर्डिनेट की ओर फोकस नहीं करेंगे। तो इसी कारण से जो हमने center of mass लिखा है यहाँ पे ध्यान से देखिए, Y coordinate of centre of mass जो है, Y coordinate of centre mass integration of Y D M divided by whole body का मास। वाई मतलब क्या है, हमने स्टार्टिंग में वाई को x cos theta, D M के वैल्यू अभी तुरंत निकाला है two M by R root over R square plus x square into x sine theta, ठीक है। तो यहाँ से आप आगे क्या देख पाते हैं देखिए एम और एम कैंसिल हो गया है, ठीक है? साइन थीटा कॉस थीटा को आप बाहर ले आइए, टू को भी बाहर ले आइए, तो ये पूरा टर्म बाहर आ गया। जो भी इंटीग्रेशन के अंदर रह गया है वो रह गया है, वो क्या रह गया है, एक्स स्क्वायर डी एक्स। और जो लिमिट होगा, ध्यान से देखिए, एक्स की जो लिमिट है वो कहाँ से कहाँ होगी, तो आप देखिए आपने कोन बनाया था यहाँ से, एक्स मतलब क्या, लेटरल, जो हमने लेटरल सरफेस एरिया जो बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, जो साइड में हम लोग लेते हैं इस तरीके से, जो स्लैंट हाइट लेते हैं, ठीक है, स्लैंट हाइट हम लोग लेके चलते हैं, और स्लैंट हाइट में जो लेते हैं वो पूरा का पूरा यहाँ से हमने स्टार्ट किया और कंप्लीट एल पे खत्म किया, इसीलिए जो लिमिट है वो क्या होगा, जीरो से एल तक होगा। तो एक्स स्क्वायर का होता है इंटीग्रेशन, आपको पता है एक्स क्यूब बाई थ्री होता है, ठीक है, इसका क्या होगा एक्स क्यूब बाई थ्री। और जब हम इस एक्स क्यूब बाई थ्री में यहाँ से जब पुट करेंगे एल बाई थ्री को, ठीक है, सॉरी एल पुट करेंगे, और जब सॉल्व कर रहे हैं, ध्यान से देखिएगा यहाँ से साइन थीटा जो होगा, अब पूरे का पूरा ध्यान से देखिए, बड़े वाले ट्रायंगल पे चले आते हैं। देखिए अगर हम बात करते हैं साइन थीटा, साइन थीटा अगर हम बड़ा वाला ट्रायंगल पे फोकस करते हैं, साइन थीटा क्या होगा, फिर से परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज, तो रेडियस आर बाई एल हो जाएगा, तो आर बाई एल होगा। यहाँ से अगर कॉस थीटा लिखना चाहते हैं बेस यानी एच बाई एल होगा, जो कि हमने यहाँ लास्ट में उसी चीज़ को यूज़ किया है। देखिए अब आर क्या था, root over R square plus H square into L, ठीक है। तो अब देखिए ध्यान से, यहाँ से जब यहाँ से पुट किया तो टू बाई आर, ये हो गया two by R, sine theta का वैल्यू था R by L, cos theta का वैल्यू एच बाई एल, तो नीचे एल क्यूब हो गया और इसका value L cube by three. इसको जब सॉल्व किया तो y की वैल्यू आ गई है two H by three, y की वैल्यू क्या आ गई है टू एच बाई थ्री, ठीक है। <clears throat> तो ये हो गया center of mass. लेकिन ये जो center of mass हमने निकाला है वो वर्टिकल से है टू एच बाई थ्री, कितना है वर्टिकल से कितना है टू एच बाई थ्री, इस वर्टिकल से टू एच बाई थ्री है। तो बॉटम से कितना होगा, ये अगर ऊपर से टू एच बाई थ्री है तो नीचे से तो एच बाई थ्री होगा, यानी center of mass क्या होगा, एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है, Y coordinate zero H by three है। क्लियर है। तो इस पूरे hollow cone का center of mass जो होगा वो होगा जीरो एच बाई थ्री, कहाँ से, या देखिए बॉटम से एच बाई थ्री, ठीक है। तो I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई है। कोई भी दिक्कत हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लेना है, ठीक है। और आपको solid cone का मैं अगला वीडियो आपको दूंगा, तो उसका भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि कितना आता है बिना आगे कोई वीडियो को देखे हुए। Thank you.